सपना चौधरी कभी अपने डांस तो कभी अपने लुक को लेकर हमेशा चर्चा में बनी रहती हैं। सपना चौधरी के फैंस उनके बारे में हर छोटी बड़ी बात जानने के लिए काफ़ी बेताब रहते हैं। वह इंस्पेक्टर बनना चाहती थी, लेकिन लोगों के दिलों पर राज करने वाली डांसर बन गई। लेकिन उन्हें स्टार जहर खाने की घटना ने बनाया। वह खुद बताती हैं कि उन्हें नाचने गाने का शौक़ है, लेकिन डांसिंग को करियर बनाना पड़ेगा ये नहीं सोचा था। वह पुलिस अफसर बनना चाहती थी, लेकिन एक घटना ने उनके सपने चूर चूर कर दिए। दिल की ख्वाहिश दिल में ही दबी रह गई और सपना चौधरी डांसर बन गई। सपना चौधरी डांसर क्यों बनी? सपना जब 12 साल की थी तो उनके पिता की मौत हो गई। पैसे की तंगी के कारण घर गिरवी रखना पड़ा। कर्ज चुकाना था, माँ, भाई और बहन की ज़िम्मेदारी भी थी, इसलिए उन्होंने अपने शौक को पेशा बना लिया। पिता की मौत के बाद ही उन्होंने डांस करना शुरू कर दिया था और आज वे सबकी चहेती हैं। 25 सितंबर 1990 को हरियाणा के रोहतक ज़िले के कस्बा नजफगढ़ में सपना चौधरी का जन्म हुआ। शुरुआती शिक्षा रोहतक से की। पिता रोहतक में ही एक निजी कंपनी में काम करते थे। सपना चौधरी का पहला प्रोग्राम 10 दिसंबर 2012 को जब कैथल ज़िले के पुंडरी में हुआ, पर बदले में कुछ नहीं मिला। फिर अगले प्रोग्राम में इकतीस सौ रुपये मिले थे। वो दौर ऐसा था कि महीने में 30 से 35 प्रोग्राम करती, तब जाकर घर का गुजारा होता। आज एक प्रोग्राम से लाखों रुपए कमाती हैं। सपना चौधरी को उनके पहले गाने ने ही सुपरस्टार बना दिया था। गाने के बोल थे सॉलिड बॉडी। वक्त के साथ साथ सपना चौधरी ने सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ी और आज उनके करोड़ों फॉलोअर्स हैं। लोगों में वे इतने लोकप्रिय हैं कि उनकी एक झलक पाने को लोग बेकाबू हो जाते हैं। लेकिन इस मशहूरियत के बीच अपने ही कार्यक्रम में गाई एक रागनी ने उन्हें विवादों में ला दिया। एफआईआर दर्ज हुई, जाँच के लिए एसआईटी गठित हुई। फेसबुक पर सपना चौधरी के खिलाफ काफ़ी कुछ लिखा गया, जिससे आहत होकर इन्होंने जहर खा लिया। हालाँकि जान बच गई, लेकिन कई दिन तक सपना चौधरी को आईसीयू में रहना पड़ा। इस दौरान भी लोगों का क्रेज कम नहीं हुआ, लेकिन जहर खाने की इस घटना ने सपना चौधरी को इतना मशहूर कर दिया कि वे पहुँच गई सलमान खान के शो बिग बॉस 11 में। वे छः हफ़्ते बिग बॉस के घर में रहीं और अपने लटकों झटकों से सभी को दीवाना बनाए रखा। बिग बॉस से बाहर होने के बाद भी वे सुर्खियों में रहीं। उनकी पहली बॉलीवुड मूवी वीरे की वेडिंग आई। इसमें वे एक गाने में डांस करती नजर आ रही हैं। गाने के बोल हैं, हट जा ताऊ। बाद में सपना चौधरी ने भी शाहू से शादी कर ली। सपना का ये संघर्ष भरा सफ़र वाकई कई उतार चढ़ाव वाला रहा है, जहाँ उन्होंने कामयाबी का सवेरा देखा तो कभी मुश्किलों से भरा जीवन। लेकिन आज सपना अपनी कड़ी मेहनत और लगन के चलते हर दिल अजीज बन चुकी हैं। उनका ये सफ़र वाकई लोगों के लिए सपने की तरह है और प्रेरणादायी है।